Hey guys, how are you? This is umeshbhardwaj once again with all of you. And guys, आज के दिन यानी कि 14th मार्च 2019 में DSSSB ने तीन न्यू नोटिस पब्लिश किए हैं, जिनमें एक Rejection Notice है एंड दो Result Notice हैं। और दोनों ही Result Notice अगर आप भी देखेंगे सो आपको फनी भी लगेगा, हंसी भी आएगी और शॉक भी हो सकता है। सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले आपके सामने स्क्रीन पर है Rejection Notice number 366 for the post of PGT Punjabi female, post code 125/17, जो कि DOE की पोस्ट है, डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन। यहाँ पर अगर आपके सामने मैं दिखाऊं थोड़ा सा तो देखिएगा, यूआर कैटेगरीज में 4 रोल नंबर्स हैं, 4 कैंडिडेट्स को यहाँ पर रिजेक्ट कर दिया गया है। This issues with the prior approval of competent authority DSSSB। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ सेम पोस्ट के रिजल्ट की तरफ, देखिएगा आपको अच्छा लगेगा। ये देखिएगा दोस्तों, स्क्रीन पर आपको सेम पोस्ट यानी कि PGT Punjabi female post code 125/17 और DOE का ही सेम पोस्ट जो मैंने अभी पीछे Rejection Notice दिखाया उसी का फाइनल Result Notice है ये, Result Notice नंबर 365। और यहाँ पर आपके लिए एक हैरानी की बात, खुशी की बात, शौक की बात एक यही है कि सिर्फ और सिर्फ एक कैंडिडेट यहाँ पर क्लियर किया है, सिर्फ एक कैंडिडेट की यहाँ पर ज्वाइनिंग होगी। यूआर कैटेगरी से है एक कैंडिडेट, रोल नंबर आपके सामने स्क्रीन पर है एंड सेकंड कैंडिडेट है तो, लेकिन इनका अभी थोड़ा सा झोल बाकी है। आप देख सकते हैं ये जो, जो पॉइंट नंबर 3 है, यहाँ पर देखिएगा रोल नंबर भी मेंशन है, नेम है जसकृत कौर भाटिया और इनका डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है ई डोजियर के लिए, जो कि क्या है, name of candidate is differ in MA marks sheet which need to be clarified by the candidate in the e dossier. So भाई अगर सेम कैंडिडेट अगर ये देख रहा हो या उसके कोई फ्रेंड देख रहे हो तो इन तक ये बात पहुंचाइएगा कि अगर नेम में कुछ डिफर आता है, डिफरेंस आता है, सो वो अपना एक एफिडेविट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से बनवा लें, सेल्फ का एफिडेविट उसे बोला जाता है, जिससे ये सिद्ध होता है कि दोनों नाम के जो कैंडिडेट हैं वो सेम हैं और वो आप DSSSB में सबमिट करा सकते हैं एज अ ई डोजियर में अपना अदर डॉक्यूमेंट्स के रूप में। ठीक है, उनका ये इशू क्लैरिफाई हो जाएगा और ये भी, अ, रिजल्ट में जो फाइनल कैंडिडेट है उनकी लिस्ट में शामिल हो जाएंगे। अब मैं लेकर चलता हूं आपको एक अदर पोस्ट के लिए और Result Notice ही है, वहां पर भी आपको ऐसी ही हैरत अंगेज चीज़ देखने को मिलेगी कि एक ही कैंडिडेट क्लियर किया है। देखिएगा नोटिस, देखिएगा फ्रेंड्स, ये जो न्यू नोटिस है ये है for the post of, uh, history, PGT history female candidate and DOE का ही एग्जाम है ये। व-, uh, पोस्ट कोड है 139/12 या फिर zero, uh, two zero one two. Okay, शायद ये 2012 की पोस्ट क्या अभी तक पेंडिंग थी? नहीं, शायद ऐसा नहीं होगा। बाकी जो भी चीज़ें हैं आपको फर्स्ट वाले जो पॉइंट है उसमें क्लियर हो जाएगा।
कि ये अगर इसे रिवाइज़ किया गया है 2017 या 2019 के केस में, सो वो भी आप कंप्लीट पढ़ लीजिएगा। बाकी जो Result मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कंप्लीटली कि सिर्फ और सिर्फ एक कैंडिडेट यहाँ पर क्लियर है, ओबीसी कैटेगरी से हैं, रोल नंबर यहाँ पर मेंशन है। यहाँ पर सेकंड पॉइंट में इन्होंने बताया है कि एक रोल नंबर का Result पेंडिंग है अभी तक, उनका ऑनलाइन डॉक्यूमेंटेशन होना है और वो अपना टाइम से कर दें, जो कि ओबीसी कैंडिडेट ही हैं। और फाइनली एक कैंडिडेट के लिए नीचे इन्होंने कुछ बताया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, वो जो पॉइंट नंबर एट्थ है, नाइन्थ है, वो एक बार ठीक से पढ़ लीजिए कि कोई कैंडिडेट है विनीत कुमार सिंह जी के नाम से, उन्होंने शायद M A two seven two one, M A two seven two two by sixteen, above section of further subjected to outcome of the set the case. Okay, इन्होंने कोई केस शायद अप्लाई किया था। ओके, सो उसके बिहाफ पर इनका Result अभी पेंडिंग है और उनकी सुनवाई शायद बाकी है। सो उस पोस्ट के लिए भी केस अभी इनका जो पर्टिकुलर कैंडिडेट है उनके लिए ये केस अभी शायद पेंडिंग रह सकता है। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं फोर्थ पॉइंट में एक ओबीसी कैटेगरी का कैंडिडेट क्लियर किया है, यहाँ पर साइन भी कर दिया गया है, शायद DSSSB ऑफिशियल्स के ही होंगे ऑब्वियसली। और फिफ्थ पॉइंट में इन्होंने मेंशन कर दिया है कि ये जो एक कैंडिडेट है वो अपना फर्दर डॉक्यूमेंटेशन जो भी इनका प्रोसेस होगा वो कराएंगे। एंड आप पढ़ सकते हैं जो थर्ड लास्ट लाइन है, recruitment rules of the post of the many other genuine reasons the decision of the user department regarding the eligibility of the candidate shall be finally and binding on the candidates. So सभी को ये चीज़ मान्य होगी, ये ऐसा लिखा हुआ है। So thank you very much, आज के लिए इतना ही था दोस्तों, मिलता हूँ नेक्स्ट अपडेट के साथ as soon as possible. So bye bye, take care, ख्याल रखिएगा, खुश रहिएगा, ऑल द वेरी बेस्ट।